जे जे जगन्नात जे जगन्नात जे जगन्नात जाशु पतितपावन बड़वान गावहि कविश्रुति संठ पुरान बिनु पद चलाई सुनाई बिनु काना कर बिनु करम कराई बिधिनाना आनन रहित सकल रस भोगी बिनु बानी बकता बड़ जोगी जे जे जगन्नात आहाहा मनिमा अपनंकर इजो अपुर्ब रूप अपुर्ब स्वरूप कु भक्त तार हुरुदेर धारन करी थाए एबं तार हुरुदेर धारन करी से प्रती मुहुर्त रे हुरुदेर धारन करी थिवा अपनंकर से अपुर्ब कमनी रूप कु शे देखी आनंद लाभो करी थाए, तुरुप्त हुई थाए, मनिमा आपणंकर इजु स्वेत पदम आखी देखी लेगो साखी, चित की बाहुडे आउू। तेनु महाप्रभुंकर इजु स्वेत पदम आखी, महाप्रभुंकर इजु चका डोडा, चका चका नयन अपुर्भ भावर देखी वे जदी नाना विधा पुस्परे पतित पावन नारायन आभूशित हुई छम्ति मस्तकर अपुर्भ चिता, रामानम्दी चिता, रोप्यर नेनिवित हुई अचंती, एबं मस्तक अदेशरे दुई पार्ष्वरु, देखी वे गेंडु फुल, एबं रजनिगंधा फुल, एबं नाना विधा पुस्प सुन्दर भावर महाप्रभुंकु लागी करजाई अचंती, नाकचन, जुम्पा इजु नाना विधा अलंका नेनिवित हुई अचंती, आपना ताह मध्या गोट्टे दिना मध्या करिवा अपनांका पक्ये समभवपरहे बनाही। काराना सेथिकी समया सेथरे जिव, पुस्पमध्या जिव यह हुचे एठी सभुकीछे महाप्रभु जहेतु करू छंती, एठी सभुकीछे सेपरिभावरे ये महाप्रभुंकर ये मंदिर येते मंडपमान रही ची ये सबु मंडप भीत्रुमध्य तेक दिव्य मंडप जेउ मंडपर महाप्रभु श्नान हुएंति ये मंडपरे महाप्रभुंकर येस्ठा श्नान हुए थाई एवं श्रिमंदिर ये बाहर बढ़ार अवस्थित इजु श्नान मंडप अमे कहुचे ये महाप्रभुंकर बाहर बढ़ार अवस्थित इजु श्नान मंडप ये अरो अईति ह हुचे आग्यां विशेश रूपर ग विग्रहमाने पहंडी विजे पुरुग्वक एही मंडप उपरे अधिश्टित होई थान्त। श्णान मंडप आपण निश्चित भावर देखि थिवे ए खेत्ररे मनिमा श्णान होई जेउ मंडप परे गजानन वेशरे दर्शन दियंति अगणित भक्तमानूंकु एवं गणपती भटंकर मनवांचा पुर्ण करिवानिमंते भगवान जगदिस्वर जगनाथ सेदिन ग कोने सहुचम्तिस्ट भिगिने स्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगधिताय नागाननाय सुरुति जग्य विभूसिताय गोरी सुताय गणनाथ नमो नमास्ते तो तंकु दर्शन कले ये जीव साजुज्य सालोक्य सारुप्यय मुक्ति प्राप्त हुई थाये वयकुंठ कु गमन करिथाये ब्रह्म्ह लोक प्राप्त हुई थाये तो जहतुस्य ज्यानी एबंग महान पंडित शे ब्रह्म्हन जणके चेते बढ़े आसितिले गणपति ये भएं भड्ट सुदर महाराष्ट्र रू भट तंक टमज्ध्य नीडास करी ना हंति मढिमा तंकु गजानन वेशरे दरेशन देई गजानन वेशरे दर्शन देई सेठारे मुख्य प्रदान करिछंती यहा मद्ध्या अमरा प्रमान रहिचे अजिर जहा प्रसंग अमरा स्रीमंदिर अरे स्नानमंडप महाप्रमुंकरी जुश्नानमंडप इविशरत अनेक गथा अनेक तत्व अनेक तत्थ्य अनेक गाथा रहिचंती एवं यह प्रसिद्ध जुश्नानमंडप इयार बर्नना मद्ध्य निलाद्री महोदे एवं आमरा केतक उडिया साहित्य गरम्थमानंकर मद्ध्य यह आपना देखिवे सठी मद्ध्य रहिची बर्नना निश्चित हागरत स्रबन करिवा स्नानमंडप संपर करे देवस्नानमंडप महप्रभुंकर किन्तु ता पुरुब्बरु यह जय जगन्नाथ टिभिरे मुरजु मावपमाने भाई भोनिमाने अनेक अगनीत जगन्नाथ प्रेमी स्रध्धालु भक्त ब्रुंद मानुकु यह दास यह अकिंचनतार हुरुदेर गभीरतम प्रदेशुरु विपल स्रध्धा भक्ती शनमान निवेधन करि असंतु स्रबन करिवा स्री मंदिरेर देवस्नानमंडप संपर करे अग्यां ये मंडप मानंकर अईतिह भा यगन्नाथ महाप्रभुंकर bugन्न निवेधन स्री मंदिरे ये जते सब मंडप मान रहिचंत से मंडप मध्यरु स्नानमंडप देवस्नानमंडप यहाँ हुचि विशेष गुरुत्व पुर्णमंडप काहिए कि ना आउँ सबु जत्ते मंडप रही चंती, से सबु मंडपरे काण हुए, ना को मंडपरे नाभिकटा मंडप अची, एई परिभावर स्री मंदरीर आपना जुआरे देखिवे अनेक मंडप मान सबु रही ची, किन्तु जगनाथ महा प्रभुंकर, ये जु मंडपटी, अमर ना आउँ सबु मंडपरे चलंती विग्रह माने आशिकरी, सठी लिला करिधामती, नितिमान अनुष्ठी तो हिथाए, किन्तु स्वयं महा प्रभु, ये जु जगनाथ मंडपरे आची, अधिश्ठी तो हिथामती, स्वयं स्री विग्रह, स्नान मन, स्नान गुंडी चाए, बेनी, स्वयं लिला जारो, पतीत पावन, अरथे, प्रासादु बाहारो, स्नान एवं रथ जात्र, जेहत्व महा प्रभुंग स्वयं लिला करिथामती, ये दुईटि परभरे, स्थिनिमंत ये स्नान मन्डपर, महत्व, विशियं अत्यमत गुरुत्व पुन्नोटे, इवं जद्यापन देखिवे, स्नान मन्डप संपरकरी निलाद्री महो देया अनेक अमर उडिया साहित्य ग्रंथमानंग्र मध्यवर्णना मिलिथाए, एवं स्वयं महा प्रभु माने ये जश्ठपुन्निमा दिन, एही मन्डप उपरे विराजमान करी, प्रत्यक्ष भावे, स्नान करु थिवारु, जन जहां आमर उल्लेखर अहिचीचे गजपति महराजा कपिलंद्र देवंक पुर्भरु, स्री मंडिर भितर बेढ़ास्त, आमर प्रतिहारी निजोग कार्जियालय, ओ विमान सरगर, बर्तमान जोट आमर स्री मंडिर शाखा कार्जियालय रूपे सूपरिचीत, सेइस्तान ठ कपिलंद्र देवंक राजत्तों काल बहार विमान स्री मंड़ा स्री मंडपन कश्ठ निर्मीत मंता, ओ श्ननठन निती अनुष्ठीत हुँथिवाल, आनुष्ठीत और सेइस्तान रे प्रफमेत पुर्बरु सेष्थान रहुथुला, स्नान मंडपुला, एबं परवर्ति समयरे, माने पच्छरे, गजबती कपिलेंद्र देवंक राजत्व कालरे, इह बाहरो बेढा निर्मान हेवा समयरे, एही स्थान टीरे, अन्यान्य सरघर मंदिर इत्यादी निर्मित होई, बर्तमान आनन्द बजार परिशररे, एही मंडपटी निर्मित होई थेला, एबं मादला पंजीरे जहां आमर वर्नित होची, जे ए उत्तारु कपिलेंद्र देवं, राजा राज्य कले, ए राजांक तिनियं करे, श्री पुरुषत्तमा बड़ देवल, बाहरो बेढा कले, बाहरो बड़ा पंजी संपाट्दना, जाहां आमर दित्यो संस्क्रण मद्धे देख्यों आक मिले जे उनैस, अनस्तरी रे जाहां आमर दित्यो संस्क्रण होई जी इस तानरे, आमर वित्याहसिक मानन क मतरे जे शुरुष्य बन्सरे, प्रतिष्ठाता गजबती कपिलेंद जी इस छीत्रदेवंक द्वारा स्री मंदीर बाहरवरा निर्मान है भाप्परे, बर्तमान र स्नानमणप निर्मान होई जी। किन्तु ये जो श्नानमंडब आपन देखु चम्ति ये ठु ये प्रथमुरहु नाहंति ये पुर्वरु काथरे एक निर्मान करा जये मंच बाबेदी सही कास्थर मंच निर्मित होई ये ही श्नान जत्रा पुर्वरु पालन करा जयुद्धुला एबंग श्नानबेदी निर्मानर बहु बर्ष परेमध्य आमर प्राय ख्रिष्टिय अस्टादस सताप दिरे एही मंडपर पाहच भोई बन्षर राजा आमर गजबती बिरकी शरई देवंक राजत्त समयरे हुई थिवार सुचना मिले एबंग ये संपरकर जगबंधु सिंहंकर मद्योय कर रचना रहीची जे प्राचीन उतकड ग्रंथ विसे ग्रंथ रुल्लेकर रहीची जे बिरकी शरई देव ये तैयालिसी वरस्व राजत्त्तव कले हृस्टाद्ध सतरस साइंतिरिसी सतरस असी इस्नानबेदी र अनस्तरी एवं सत्तुरी मसिहारे ततकाले न स्रीमंदिर प्रशाषक, स्री परमानन्द त्रिपाठिंक समयरे एहिस्णान वेदिर जिरिन सम्सकार पुर्भक जी आई पाइपमान मंडप उपरे संस्थावित ओहिदला। एबं जदि आपन देखिवे ये पोवरानिक ग्रंथमान करे महाप्रभुंकर स्नान निमित्त मन्च निर्मान किपरी कराजिव ताहा मद्ध्य उल्ले खरोईजि आमरो। एबं श्नान मंडपर निर्मान विधी विशयरे आमरो देखिवे निलाद्र महोद्य ग्रंथर सुचना अनुजाई ये मंदिर अइशान्य कोणरे एही मन्च निर्मान करीव तेपरी कि आमरो स्कंध पुरानेर मद्ध्य वर्णना अनुजाई ये देवगण देखिपारु स्थानर विविध करू विराजित वो परिश्कृत स्थानरे एहा निर्मान हेवा उचित शैपरी ब्रम्ह पुरानर मद्ध्य उल्लेख रहीची कृत्वा सुषोभनम मंच पताका भिरलम कृतं सुद्रुढ सुख सम्चार बस्त्रै पुस्के इरिनम कृतं तो अर्थ कहन ना सुषोभित मंच पताका भिभिनप्रकार पताका लगिवो भिभिनप्रकार पुस्प अलंकार रे सज्जित हुई जम्ति अक्यंत आकर्षणियो हुई थिवो इपरिभाबर आमर ब्रम्ह पुराण स्कंद पुराण मध्यो कहुचंति महाप्रभुंकर इश्नानमंडप कि परिहवा दरकार इबं केमिति हबा दरकार इबं जदिया आपन देखिवे श्रिमंदिर बाहर बेढ़ा स्थित आनंद गजार परिशरेर मध्यो उत्तर पुरुब्ब कोणरे सु विख्यात स्नानमंडप बाश्नानबेदी अवस्थित ये मंडप पुटि जद देखिवे यहुची पुरुब्बाम मुख्य मंडप ये पुरुब्बाभी मुख्य हैकिरी विद्यमान अवस्थित सीच्थार आचंति एबं स्री जगनाथ मंदिर आमर सत्त लीपी मुताबक ये प्लोट नंबर 148 एही मंडप टि रही चंति एबं जदि देखिवे से मंडपर निर्मान स्वय दैरिग्य और प्रस्थ ये दूइटी जाक दैरिग्य और प्रस्थ ये उभय चौ बनपुटु चौ इनची लेखाएं रहिति बास थड़े आनंद बजार र चटान ठारू एहाँ चौ पुटु चौ इनची उच्चरे रहिय चि एबं बरगाकृती मंडपर चारोटी पाह परे पंचम पारच उपरे श्री भि mosque्रहमानंकर अस्थानने मित्य पिंडी सीथ रहिची मंचम पाह चरे उपरे महाप्रभू जोटि बसंति ताको पिंडी ल बखली देखिव्ये तीके गोलाका रहिकीरी तीके उच्च उच्चा आसान महाप्रभूंका असान ताको पिंड रहीचे एबंग महाप्रभु ताप्रविराजमान करंती एबंग एही पंचम पावच्छकु लागी गोटे कांथ रहीची जहाकुकी प्रभाक वह जाये एबंग ये कांथ रद्र दर्ग्य जदी आपने देख्यों ये प्राय कोडिये पुटु पाखा बक्ये हेवो प्राय क पावच्छमानमध्य रहीचंती एबंग श्री विग्रहमाने विराजमान करुथिवा पिंडी संगलक्ण एही प्रभाकंथरे छोटी काष्ठ निरिमितो खुंट समस्थापितो हुई थाए एहा अंजना खुंटी नामरे सु परिचीत शे खुंटी की अंजना खुंटी एबंग श्नानमंडपुर चतुह पारश्वरज दि देखिवे ये सहे 81 फुट बर्ग परिमितो तथा 3 फुट छोईंची उचता बिशिष्ट एम एस ग्रील बाडवमध्य संस्थापितो हुई ची पंचम पावच्छती आनंद वजार चटान थाडू पराय आमरो 11 फुट उच्चरे रहिय ची एबंग सिंघासन पिंडिरू प्रभापर्ज्यंत उचता प्राय ये दसभुटू अटे एबंग स्नान वेदिर चटान रूप जाइतिवा पंचम पावच्छ उपरे संस्थापित तिन्नोटी गोलाकार पिंडिका चक्का उपरे श्री विग्रहमाने स्री जगनाथं को पिंडिर व्यासार्धो हुचि तिन्नी पुटू ओ उच्चतार उच्चतारे नय इंचि देभी भद्रांक पिंडीर व्यासार्ध दुई फुटु उचेता आगार रो यू ची एभँ श्री वड़भद्रांक पिंडीर व्यासार्ध दुई फुटु चारी यू छी उचодарा हुची आठोई यू ची अस्थान उपरे दुई परश्वरे देखिवे आमरो धुइटी बाड़ सम्मुख कुग बाहरी रहीं ची एबं इप्चापट थिभा काम्थर अशार प्राय धुइपूड नौई नहीं ची एबं अबस्थाण देभी पछपट काम्थटा थारु पछग कुग बाहरी रही थिभा अन्सर ओसार प्राय दुई पुट्टु एक कोईंचे हब। एबं इजो पिंडिका बाद चकासन स्थापन होई थिबा आस्थान ट्रियो लंबवुची 24 पुट। एबं ओसार जदि आपनों देखिवे ओसार प्राय पांच भुटु विशिष्ट ओटे एही आस्थान आमरा उत्तर दीग पटे श्नान जल निस्कासन पाईं एक ख्युद्र नला रहय चिस्थान दे श्नान मंड परे। एबं जदि आपनों देखिवे एही ठारू तलकू आपनों उल्हाय पाईं थिबा जो समुदाय चारी गोटी पावच्छ आमरा श्नान बेदी चटान ठारू रही अथि श्नान मंड पर चटान ठारू जाई थिबा प्रथम पावच्छर लंबा 26 पुटु चारी इंची एबं तुरत्य पावच्छ लंबा 26 पुटु एबं चतुर्थ पावच्छ लंबा साइपरी आमरा 26 पुटु एबं ओसार मध्य तेनी पुटु आटे तो आपनों देखिवे मंडर मंडपर उपरकू मंडपर उपरे समुदाय पहश अठीटी जी आई पाईपी द्वारा मो पुक्तर पटे पाँच पुर्भरे चारी पस्चुमरे चारी दक्खिन पारश्वरे तिन्नटी रहितिवावेळे सिंघासन सम्मुख उपछ पारश्वरे मोट सात्ती खुंटर रहिय अच्छि ये कौन पाई रहिचिना चांदुवा बंधाव श्नान मंडप समेर जहितु महाप्रफ आसिवे या अति सुन्दर भावरे चांदुवा बंधाव जिवा पाई चांदुवा को सुन्दर भावरे सजाय जिवा पाई ये जीयाई पाईपी द्वारा ये खुंटिवानंक सह समग्रद बेदी उपरे एक फ्रेम निर्मित होईचि पुर्भरु ये शुब जियाईतार से समयरे द्यवस्था करायाई ची एबंग दोलवेदी प्राचिरीमध्य से समयरे होई थेला एबंग श्नानमंडप उपरकु जिवा पाईँ ये उभाय दक्षिन एबंग उत्तर पार्शोरे प्रस्थर पावच्छर होईचि एबंग श्नानमंडप देखिती सम्मुख पट्टु अर्था समनापटु जिवा पाईँ कोणेशी बेवस्था नहीं पावच्छ नहीं ये उत्तर एबंग दक्षिन पार्शोरे प्रस्थर पावच्छर होईचि पथर रसुंदर पाहच्छ अचि तनमध्धेरे उत्तर पटे आमर आठटी पावच्छ पुडिकर द्रग्ध्य प्रयायो एगार फुटु हेवो एबंग चौडा आमर अडही फुटु ओ उच्चता हुची दसाइँची विशिष्ट अटे सहीपरी दक्षिन पार्श्वरे साथ अटी पाहच्छ रही अच्छी एही पावच्छ देई श्री विग्रहमाने पाहच्छ गुडिकर लंब प्रय जोदी आपना देख्याव इए चौद फुटु लेखाए हवो एबंग इपाहच्छ रा चौद फुटु लेखाए एबंग चौडा जोदी आपना देख्यावे इह प्रय साधेति निपुटु एबंग उच्चता चौई अची विशिष अट्टे प्रंगमध्य करा जाई थाई मंडपर प्रभाक अंथरे नाना प्रकार रो चित्र चित्रादि शुब कार्जय पुर्भक अधिकर अधिक जोदी आपना देख्यावे आकर्षणिय करा जाई थाई एबंग शेथिरे पदम चित्र ओलट पदम ओ चारी विग्रहंकर पच्छ परश्व प्रभाक अंथरे जाई आपना देख्यावे पदम पुस्पमानो नाली हलदिया कला इत्यादि शुब पारंपरिको पानी रंग द्वारा चित्रित करी थाम्ति एतत व्यतित अमर श्नान पुर्भदिन जाई आपना देख्यावे अहाँ प्रभंकर श्नान पुर्भदिन इस श्रिमंदीर प्रशासन पक्छिर मध्यो आकरशनियो भावरे शबुरंगी नी कनार चांदुआ मानो मंडपरे समस्थापित जी आई जू फेम अच्छी जी आई पाई पर जू फेम से फेम मानंकरे बंधाय आई थाए मोट चाउद गोटी चांदुआ एठीन मित्त व्यवरहुत होई होई थाए एबंग चांदुआ गुरिकर आकार मध्यो तिन्नी फुट्र दसफुट द्रग्यो विशुष्ट होई थाए एतत व्यतित श्थानियो जी आमर सबु सजाशची करंथी डेकरेट करंथी सेमानंक द्वारा विभिन्न लाइट विद्ध्यत बॉल्व अलोक मालारे मध्य मंडबटी आकर सणियो भावे सजीत करा जाई थाए एबंग सुचना जग्यो जे ये गत्या किछी वर्ष धरी स्नान पुर्णिमा दिन मंडबटी विभिन्न पुष्प मालारे सुसजीत करा जाउची एबंध्यो इबर्षक बर्ष आहुरी अधिका आकर्षणी ये हुची बधा कि चुक्वाम हो नहीं करना जेहेतु माहप्रभु हेटी हर्ता कर्ता दोईव विधाता येटी प्रभु उचंदी सबु किछी ये हुचंदी मालिको मनी माहँचंदी मालिको तांको इच्छारे तांको आज्यारे ही सबु किछी होई थाए तनु ये बर्षुक बर्ष वढ़ु थाए आहुरी आनंदर इसुब पालन वई थाए महाप्रभुंकर एवं जदि आपन देखिवे ये पवित्र स्णान मन्दपो परे परब्रम्हरुपी श्री विग्रहमाने विराजमान कुरुथुवा समयरे जळपुजा, जळलागी, गजपती महराजंक द्वारा, राज नितिशेवा, छेरा पहरा, विग्रहमानंक रगजानन वेश जगू, एही मंडप्र माहत्मे मध्य सर्वत्र प्रचारित श्री महाप्रसाद भोग पुजारे, द्रुष्य एही मंडपरू, बडदन्ड कु द्रुष्य माने हुथाए एवं जाती, धर्म, बर्ण, निर्भिशेशरे यावाल, बृद्ध वनिता, स्नानमंडप उपरे, महप्रभुंकर, स्नान व गजानन वेशकू, प्रत्यक्ष रूपे, दर्षन करी, निजकू कु पुर्तार्थ मनितांति इवं जदी देखिवे आपना स्नानमंडपरे, महप्रभुंकर, उपरे जु जला अभिशेक करा जाये मनि मांकू से स्नान जलकू भक्तमाने मध्य, अती आनंदर सहित महप्रभुंकर, चरनाम्रत कू पान करी थांति यह परिभावरे श्नानमंडप संपर करता आपना सुनुधुले निश्चित भावरे, यह श्नानमंडपरे जेतो श्रिमंदिर केउँ आबल्यकालरू महप्रभुंकर, विराजमान करी चंदी एबंग महप्रभुंकर यह प्रासाद अनेक थर भांगी ची अनेक थर तोड़ा जाईची, यह परिभावरे इजो श्नानमंडप आपना स्रावन करूत ले एबंग देखु चंदी मध्यों, यह एठारे मुलश्नानमंडपनु हां, पुर्भरु महप्रभुंकर मंदिर बे कानरे एक कास्ठ निर्मित मंचा उपरे महप्रभुंकर रश्नान हो थे, परवर्त्ती समयरे कपिलेंद्र देवंक समयरे इए मंडपटी निर्मान करा आजाई, महप्रभुंकर रश्नान से समयरु एही मंडप उपरे कराय जयो अच्छी, यह तो महप्रभुंकर परंपरा, प्रभुमध्य पॉचन्ति मोहर नहीं ले करून गविंदौ प्रह्म्हा संकर है बेवणा गोबिंदmeter तक शेण महाप्रभुणत्ति, करुणा न होबु मिंक्ष्छाम अहबु नlorfficient今日 peppers गीभु संससे । एक हिसे सहे स्क्रिय महाप्रभु प्रहकोहें खाले मत्ति रखिले रख जगन्नाथ केही नाही रखमता तुम्भेन रखिले भासिली सुनी हुआ अचिंता इपरिभावरे सत्य धर्म द्वारा जिये प्रभुंको आराधना करी थाए सत्यरे जिये थाए अशे प्रभुंको सहजर आती सहजरे पाई जाए अधिया अपन देखिवे देखंतु अम अवरा पुरान मानं करे अनेक कथा मध्या रहिया चंती एबं ए राजा हरिश्चंद्रंक संपरकर मध्या संदर उपाख्या न रहिचंती जे इत्रता जोगर कथा सही हरिश्चंद्र उचंदी भगवान मर्जदा पुरुषत्तम रघुनाथंकर बन्सर जने राजा इत्रता जोगर कथा जे सत्यर रहिले आमरों कौन फाइदा सोत्रे रहिले आगियां कौन आमरो हुई थाए कौन मंगलो हुई थाए जदि आमें सोत्रे थिवा धर्म रे थिवा आमरो केही किछी खतिकरी पायरी नहीं काहिं कि ना धर्मो रक्षती रक्षत हो धर्मन दूशर सत्यसमाना आगमणिगम पुरान वखाना ते नूँ धर्मठारू कि यह सधर्मठारू सत्यठारू आओ कौन सी बड़ा धर्म यह जगतरे नाहीं ते आमें सोत्र ना रहिवा अशत्र रहिवा अधर्म रहिवा तवे अमेर अशविधार परोड़με। परिच्ख है। राजा अहरिस्चंद्र को केते वाधा केते विघिना केते परिख्या से नाधेई छम्ति शीपर ये त्रिता जगर कथा इस शुर्ज्य मनसर जण आ करित करमा राजा थिले तंका नाम होचिकानना हरिस्चंद्र एपरी जने दातापनेर मद्ध्य तंकर सुख्याती चतुरुद्धिकर व्यापी थिला एबं से सुधारतर मद्ध्य सुधीर संती विररूपरे तेज ओझाव बुत्धिर मद्ध्य, पAnnत्रित्य मद्ध्य गांभिर्ज gases केही तंकर उट समकक्र नतेले से समयर एबं तंक पाखुर मद्ध्य कही उट निरासजी ही फ्यरुन देले तिन्नी पूरणेतंको दातापणियार जय जयकार व्याफि थेला, राजा हरिष्चंद्रंकर, सत्यवादी हरिष्चंद्र, तो देवतागन देखिले, देवतागन देखिले, आश्चर जय चकित होई गले, एबंग इंद्रमध्यनी जर पदवी जिवा भयरे, प्रमाद गण देखिले, तुरंत जय ब्रम्हांक पाकरे गुहारी कले, इंद्रमकु अभय प्रदान करि ब्रम्हा विष्वामित्रंकु टकाई कहिले, हे विष्वामित्र यथा सिग्र राजा हरिष्चंद्रंक पाक्खकु जाओ, दिभिन्न उपायरे तंक, दातापणियार परिख्या क ब्रंभंक निर्धेशरे विश्वामित्र विध्यारूप धरी विश्वामित्र दिव्ध्यारूप धरी द्हालन करी अगले परिख्या करिए आपनले राजा हरेश्चंदर हुझ एवं जदि आपन देखिवे राजा हरिष्चंद्र एते परिख्या देई छन्ति एते कठीन परिख्या देई छन्ति राज्य चलिगला पत्नी चलिगला पुत्र मध्य अंतिम समेरे जते वड़े पुत्र आशी छन्ति राजा हरिष्चंद्र से समेरे समसान रख्यक भावरे चंडाल र करिज़ करू छन्ति शे समेरे तेले निजर पुत्र वियोगरे मर्माहतो ही राजा हरिष्चंद्र तकु दाह करिवाने मन्तिय आशी छन्ति से समेरे मध्य तांको परिख्या दवाग पुडूची एवङ से समेरे भगवाने संकर पुरकट होई समस्त कथाक अउचन्ति ये तांकर परिख्या हुथलावली एवङ समस्त परिख्यार से उत्रिन्न होई चम्ति जेते जीवनरे जेते बाध्या विगिन कश्ट आसिले इस बिष्वास कर्भिगिरी दखन्तु महाप्रहु सदासरवदातार रख्यार द्याइत्तो नहीं आई चन्ति जे मोर मोप्रेची भरसा रखीची मुतार रख्या करीब पर यहुची प्रभुंकर पन यहुची प्रभुंकर बड़ा पन बारी मंते घृत होई शिकता ते वरुतेल बिनु हरी भजनुन भवतरिय यह सी धामता पेल तेनु सस्त्रामर कहुचंदी गुष्वामित तुलशिदास जी महराज कहुचंदी बारी मंते घृत होई ज़ि पानी की मंता न करीवासिया मध्यक यही जिवा बाल्ली की जदिया में खोडिवात आधुर मध्य तेलवारियो किन्तु बिना हरी भजनरे यह भवसागर को कहित पार ही नामती की पार ही परिवे नाही मध्य प्रभुंक भजनकर, प्रभुंकर नामनिय, प्रभुंकर संकिर्तनकर, यहुची नामर प्रभाव, नामर प्रतापत द्वाराईय जीव, उत्तमगती प्राप्त विथाई, उत्तमगती लाभ करिथाई, प्रभुंकर धामकु जत्रा करिथाई, प्रभुंकर धामकु जत्रा क प्रशन करूछन्ति जोज वन्नात टिभी चनल मध्यमरे महाप्रभुंकर अपुर्भ स्रिवस्ट खंडशाला प्रासाद ये सिंगत द्वाररू अति अधभुत भावरे अरुनस्तंभ एबंग अरुनस्तंभ वुप्रेविराजमान करी चन्ति अरुन प्रणाम मुद्रारे म महाप्रभुंकर स्तंभ वुप्रेविराजमान करी अचन्ति भक्तमान मध्य जदी देखिवे भक्तमान अंकर भिडमध्य सैपरी रहियाची भक्तमान जातायत करूछन्ति अति व्यापक अति शुरूंखलित सुन्दर व्यवस्ता मध्यरे भक्तमान जाई दर्शन करूछन महाप्रभुंकु जहांकु कोटी-कोटी कामदेव देखेले लज्यारे मुह तलकु पति देवे तेनु सियहुचंति स्वामी जगनात स्वामी नयन पथगामी भवत में अपनमाने स्रवन करुथिले महाप्रभुंकर ये श्नानमंडप संपर करे जेउँ श्नानमंडप स्रिम महाप्रभु स्वयं स्री विग्रवासी महाप्रभुंकर रश्नान जत्रा अनुस्ठीत होई थाई तेनु से मंडपर महत्म्य महत्व अत्यम्त गुरुत्व पन्न आटे तेनु एपरिभावर जाजगनात ती भी देखुथांतु अपनमाने मर्तमान ये अकिंचन तार बान कि विश्राम दवो कारण समयासी उपस्तित होलानी समय समयरो कथा तेनु निश्चित भावर आपनो इपरिदेखु थांतु एबंग पांच घटिका समयरी महाप्रभुंकर पतका लागिमत द्यतर्शन करिवे एवे आसंतु आमे स्रवन करिवा अडिशार सु नाम धिन्य क नमिता ग्रलमें करसु लडित कंठरू सुन्दर हैवरे भजन जय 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 श्री जय नात